Guys welcome back to the channel. तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं इस ब्यूटीफुल सी Kia Seltos के बारे में। ये है Kia Seltos का HTX imt वाला वेरिएंट और ये डीजल वाला वेरिएंट है। और ये जो वेरिएंट है ना दोस्तों वो सबसे ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी है। कैसे है? क्योंकि इसके अंदर आपको ऑटोमेटिक का ऑप्शन, मैनुअल का ऑप्शन और imt तो भाई सामने खड़ा ही है, ये सारे ऑप्शन आपको मिल जाते हैं। ये गाड़ी जो है फीचर लोडेड आपको मिलती है। कंपटीशन की बात करें तो Hyundai की क्रेटा से इसका कंपटीशन है और अगर आपको Hyundai Creta में वेटिंग मिलती है तो ये seltos भी एक बहुत ज़्यादा मेरे को लगता है ना अच्छा ऑप्शन आपके लिए साबित होता है। फ्रंट आप देख रहे हो कितना ज़्यादा मतलब ब्यूटीफुल लगता है, क्रोम का काम मिल जाता है। ये जो DRLs हैं ये आपको बिल्कुल नए टाइप के मिल जाते हैं। साथ में यहाँ पे LED के साथ आपको जो है हेडलैम्प यूनिट मिलता है। टर्न इंडिकेटर्स आपको ये ब्यूटीफुल से मिल जाते हैं जो कि फ्लोटिंग स्टाइल है, काफ़ी ब्यूटीफुल हैं। नीचे देखें तो आइस क्यूब वाले इंडिकेटर्स हैं। यहाँ पे आपको skid plate silver in colour, यहाँ पे टाइगर नोज ग्रिल ये भी मिल जाती है। ग्लॉसी ब्लैक पैनल आपको मिल जाता है। 360 डिग्री कैमरा नहीं है बट फ्रंट में आपको यहाँ पे पार्किंग सेंसर्स मिल जाते हैं। तो ये रही भाई फ्रंट की कहानी। अब आ जाती है साइड प्रोफाइल की बारी। तो साइड से ही गाड़ी आपको बिल्कुल निराश नहीं करेगी। साइज देख रहे हो कितना कमाल का है। व्हील बेस की बात करें तो 2610 mm का व्हील बेस है। अंदर सिटिंग जो है आपको बहुत बढ़िया मिलेगी। ओवरऑल जो लेंथ है 4365 mm की इसकी लेंथ है। एंड यहाँ पे अच्छा खासा आपको जो है ग्राउंड क्लियरेंस भी दोस्तों यहाँ पे मिल जाता है 190 mm का। बात की जाए यहाँ पे तो देखो टायर आपको मिलते हैं विद अलॉय व्हील्स और जो अलॉय व्हील्स का डिज़ाइन है वो आपको मैट ग्रे कलर के अंदर मिलता है। चारों की चारों आपको डिस्क ब्रेक मिलती हैं तो सेफ्टी कंसर्न भी आपको नहीं होने वाला। साथ में छः एयरबैग स्टैंडर्ड आपको मिलते हैं। बात की जाए इसकी प्रोफाइल की तो ये है भाई दो सौ पंद्रह अस्सी आर सत्रह का, तो ये सही है। किया का लोगो लगा है, क्लैडिंग आपको मिल जाती है, टर्न इंडिकेटर ये आपको इस ORVM पे देखने को मिल जाते हैं। पिलर ग्लॉसी ब्लैक है, ग्लास एरिया ये भी आपको अच्छा खासा मिल जाता है। क्रोम के डोर हैंडल है विद रिक्वेस्ट सेंसर, क्रोम की स्ट्रिप ये भी आपको यहाँ पे अच्छी खासी मिल जाती है। ऊपर मिलती है दोस्तों रूफ रेल जो कि काफ़ी सॉलिड है। और यहाँ से अगर देखें तो यहाँ पे पैनोरामिक सनरूफ का ऑप्शन जो है वो भी आपको मिलता है। तो गाड़ी में आपको मज़ा जो है भरपूर आने वाला है। तो ये रही बात ऐसी। और यहाँ पे भी थोड़े से एलिमेंट देख रहे हो आप, ये सिल्वर वाले एलिमेंट जो है मैट सिल्वर वाले वो मिल जाते हैं। अब आ जाती है देखो रियर प्रोफाइल और रियर पे चलते हैं। तो ये देखो दोस्तों, जितनी ये गाड़ी आगे से आपको अच्छी लगेगी ना उतनी ज़्यादा जो है ये आपको पीछे से अच्छी लगने वाली है। बिकॉज ये जो कनेक्टेड टेल लैम्प आते हैं ये वाले, ये ये आपको अच्छे लगते हैं। किया का लोगो है यहाँ पे एंड imt लिखा है because this is imt variant. यहाँ पे आपको डिफॉगर है, वाइपर है, हाई माउंटेड स्टॉप लैम्प, साथ में ये शार्क फिन एंटीना मिल जाता है। तो ये चीज़ हुई यहाँ पे। और यहाँ पे अगर देखें तो देखो कैमरा भी आपको मिलने वाला है, पीछे पार्किंग सेंसर्स हैं। पीछे की जो स्किड प्लेट है यहाँ पे थोड़ी सी ग्लॉसी सिल्वर के साथ मिलती है। नीचे आपको रिवर्स लैंप और साथ में आपको जो है यहाँ पे रिफ्लेक्टर भी मिल जाते हैं। लगे हाथ जो है आपको इसका बूट दिखाता हूँ। तो यहाँ से खोलते हैं इसको इस तरीके से। तो ये रहा, पार्सल ट्रे ये भी आपको मिलती है। स्पेस देखो आप, कितना बढ़िया स्पेस मिल रहा है। तो थर्टी थ्री लीटर्स का ये आपको बूट स्पेस मिलता है। साथ में यहाँ पे आपको जो लैंप है वो भी मिल जाता है और यहाँ पे आपको एक हुक मिल जाता है। बात रही स्पेयर व्हील की, तो ये रहा गाइस स्पेयर व्हील दो सौ पाँच पैंसठ आर सोलह। तो एक साइज़ ज़रूर आपको ये डाउन करके मिलता है। यहाँ पे आपको इमरजेंसी एग्जिट का फीचर भी आपको मिल जाता है। तो इसको यहाँ से क्लोज़ करते हैं और अब आपको इसके रियर जो है ना डोर पे लेके चलता हूँ और जो प्राइसिंग है वो मैं आपको लास्ट में बताऊँगा, तो पूरी वीडियो को ज़रूर देखना। यहाँ पे आपको ये ब्लाइंड्स जो है ना ये बेस मॉडल से मिलते हैं। तो यहाँ पे किया ने बहुत अच्छा जो है यहाँ पे काम किया है। ग्लॉसी, यहाँ पे ग्लॉसी सिल्वर और ये देखो treatment, this is soft touch, ये क्या बात है, ये भी सॉफ्ट टच। यहाँ पे आपको वन टच ऑटो डाउन अब तो नहीं मिलेगा, बट सही है। यहाँ स्पीकर की ग्रिल है, स्पेस आपको मिल जाता है एंड कोई भी ब्रांडिंग नहीं है, मतलब बोस वाले तो फ़िलहाल नहीं है इसके अंदर। और ऐसा कुछ जो है दोस्तों इंटीरियर रहेगा। यहाँ पे आपको लेदराइट सीट्स मिल जाती हैं बेज कलर में। बहुत ज़्यादा जो प्रीमियम है आपकी गाड़ी लगने वाली है, परफोरेटेड लेदर वाला फील जो है आपको बिल्कुल मिलेगा। आर्मरेस्ट की बात की जाए तो यहाँ पे आपको कप होल्डर के साथ आर्मरेस्ट मिल जाता है और यहाँ पे आपको दो साइड वाला रिक्लाइन मिलता है, मतलब इस तरीके से एक ये स्टेप में कर सकते हो और कंफर्टेबल जाते हो तो इस तरीके से आप इसको रिक्लाइन कर सकते हो। एक बार मैं आपको पीछे बैठ के दिखाता हूँ तो यहाँ पे ना स्पेस में कोई भी कमी नहीं है, यहाँ पे देख रहे हो। और अभी ये जो सीट है ना इसको मैंने पीछे किया, उसके बाद भी इतना स्पेस है। अंडर थाई जो कंफर्ट है वो तो इस गाड़ी का बहुत ज़्यादा ग्रेट है। पीछे आपको रियर एसी वेंट मिल जाते हैं, साथ में ये देख रहे हो आप स्मार्ट प्योर एयर, मतलब यहाँ पे आपको एयर प्यूरीफायर का ऑप्शन भी मिल जाता है। इस तरीके से आप इसको ऑन वगैरह कर सकते हैं। देखो पूरा डिस्प्ले है यहाँ पे आता है, मोड्स आपको मिल जाते हैं, यहाँ पे सारी चीज़ें जो हैं आपको इसी स्क्रीन के अंदर दिखने वाली हैं। नीचे ये आ गए एसी वेंट्स और इसके बाद जो आ जाता है ये आपको मिल जाता है यहाँ पे स्पेस, साथ में टाइप सी वाली चार्जिंग जो है वो मिलती है, वो भी फास्ट वाली। बाकी गाइस मैं एक चीज़ बताता हूँ, इस गाड़ी में ना सबसे अच्छी चीज़ ये लगी कि यहाँ पे आराम से अगर आपकी फैमिली पाँच एडल्ट्स हैं आपकी फैमिली में और बच्चे भी हैं तो आराम से पाँच एडल्ट्स अकोमोडेट हो जाएंगे, दो फ्रंट में, पीछे तीन बड़े आराम से आएंगे, ये चीज़ हुई। और ये देखो ये है सनरूफ का मज़ा, और अभी तो फ़िलहाल ये बंद है, आगे चल के इसको खोलेंगे। और यहाँ से अब चलते हैं भाई आगे। तो अब आती है देखो ड्राइवर डोर की बारी। तो ड्राइवर डोर भी सिमिलर आपको मिलेगी, यहाँ पे भी ग्लॉसी है, सिल्वर है, यहाँ जो है सारे कंट्रोल्स मिल जाते हैं। Driver door one touch auto down and one touch auto up के साथ विद एंटी पिंच, तो दिस इज़ गुड. और ओ आर वी एम्स के कंट्रोल्स यहाँ से आपको मिल जाते हैं। यहाँ पे सॉफ्ट टच है, यहाँ पे सॉफ्ट टच है। चाबी की बात की जाए तो भाई चाबी आपको कुछ इस तरीके की प्रीमियम चाबी मिलने वाली है। दो आपको यहाँ पे स्मार्ट कीज़ मिलेंगी।
और स्पेस आ गया, स्पीकर की ग्रिल आ गई और ऐसा कुछ जो है दोस्तों इंटीरियर रहने वाला। देखो कितना शानदार लग रहा है। बेज एंड ब्लैक के साथ जो कॉम्बिनेशन है इस गाड़ी को काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम बना देता है। हाइट ये आपको मैनुअल मिलेगी, अप एंड डाउन आगे पीछे रिक्लाइन कर सकते हो। और ये सीट तो आपने देख ही ली थी। साइड में देखें तो स्टार्ट एंड स्टॉप का बटन और यहाँ पे आपको traction control, idle start and stop और ये हेडलाइट का लेवलर भी मिल जाता है। नीचे दो ही पैडल मिलने वाले हैं because this is the imt variant, जहाँ पे क्लच नहीं होता है और सिर्फ और सिर्फ आपको ब्रेक और जो एक्सीलेटर है वही मिलता है। अब आ जाती है देखो अंदर की बात। अंदर से ये गाड़ी आपको उतनी ज़्यादा ही प्रीमियम लगने वाली है जितना कहीं ना कहीं आपको BMW Mercedes में फील आता है ना। तो आप कह सकते हो सस्ते में BMW Mercedes वाला फील लेना है तो भाई seltos एक बहुत अच्छा ऑप्शन मिलता है। ये देख रहे हो ड्राइवर ओरिएंटेड यहाँ पे आपको स्क्रीन मिल जाती है 10.25 इंचेस की ये है, 10.25 इंचेस का इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है। और ये बहुत ही ब्यूटीफुल सा इसका स्टीयरिंग व्हील है, डी कट स्टाइल का किया लिखा हुआ है। यहाँ सारे मोड्स मिल जाते हैं। यहाँ पे आपको ये देख रहे हो आप, ये ये आपको क्रूज कंट्रोल भी यहाँ पे आपको मिल जाता है और सारी इन्फॉर्मेशन इस पे आने वाली है। और हॉर्न भी आप सुन रहे हो, बहुत शानदार हॉर्न है इसका। यहाँ पे आपको टिल्ट एंड टेलीस्कोपिक दोनों ऑप्शन जो है यहाँ पे मिलने वाले हैं। आ, बात की जाए यहाँ पे आपको नॉर्मल आपको वाइपर्स मिल रहे हैं, बट ऑटोमेटिक हेडलैम्प जो है यहाँ पे आपको मिल जाते हैं। ORVM ये आपका ऑटोमेटिक है तो ये भी सही है। सनग्लास होल्डर आपको यहाँ पे मिल जाता है, यहाँ पे टिकट होल्डर भी आपको मिल रहा है। बाकी अगर यहाँ की बात कर लें तो भाई यहाँ पे ना इसकी क्वालिटी बहुत ज़्यादा शानदार है, ये देख रहे हो बहुत बढ़िया है। और ये टच बहुत अमेजिंग है इसका टच। यहाँ पे ये आप देख रहे हो dual zone climate control AC, ये चीज़ आपको यहाँ पे प्रेजेंट हो जाती है। स्पेस आपको यहाँ पे मिल गया, यहाँ पे स्पेस है, USB, 12 वोल्ट का सॉकेट, टाइप सी सब कुछ मिलता है। और ये रहा इसका 6 स्पीड का imt ट्रांसमिशन, आराम से गियर लगाओ बिना किसी क्लच के झाड़ के। ये जो पी लिखा है ये है आपके फ्रंट पार्किंग सेंसर्स, तो उसको ऑफ एंड ऑन करने का ऑप्शन आपको मिल जाता है। यहाँ से आप रियर का व्यू देख सकते हो और क्वालिटी देख सकते हो कितनी ज़्यादा क्लियर है। और ये सॉफ्ट टच पैडिंग आपको मिल गई, तो फ्रंट जो है ना काफ़ी बढ़िया लगेगा। और यहाँ पे अच्छा खासा आपको स्पेस मिलने वाला है, ये भी रहा। यहाँ पे आर्मरेस्ट मिल जाता है जिसके अंदर स्पेस है, यहाँ पे कप होल्डर्स मिल रहे हैं, तो ओवरऑल लुक बहुत बढ़िया है। पैनोरामिक सनरूफ देखो क्या मस्त व्यू आ रहा है, काफ़ी अच्छी है ये। और ये देखो कहाँ तक जाती है, ऑल द वे बैक तक जाती है। तो फिलहाल तो इसको हम बंद ही कर देते हैं। तो ऐसा कुछ रहा दोस्तों, कंफर्ट आगे की सीट का पीछे वाली सीट से और ज़्यादा, बोलते हैं ना आगे वाला 20 है तो पीछे वाला 19 है, ये रहा। अब आ जाते हैं मेन इसके इंजन बे पे, जो है इस गाड़ी का दिल, वो भी आपको लगे हाथ दिखा देते हैं। और यहाँ से इसको खोलना है और आराम से चलते हैं आगे और बात करते हैं इसके इंजन की।
ये आ गई भाई इसके हुड की बारी। तो वेट है आपको मिल जाता है इसके अंदर अच्छा खासा वेट प्लस इंसुलेशन है। और ये है इसका सी आर डी आई वाला इंजन, बिकॉज यहाँ पे ना ये है डीजल वाला, तो डीजल के अंदर imt है तो माइलेज का कंसर्न भी आपको नहीं होगा। अगर पेट्रोल होता तो कहीं ना कहीं माइलेज थोड़ी सी रिड्यूस होती है, आपको पता ही है। तो डीजल में माइलेज रहने वाली है लगभग 20 की माइलेज जो है आसपास कंपनी क्लेम कर रही है। 114 बी एच पी की पावर, 250 एन एम का टॉर्क और यहाँ पे मिलता है आपको 1500 सीसी का इंजन। तो ओवरऑल इंजन बढ़िया है, पावर अच्छी है और डिसअपॉइंट तो बिल्कुल नहीं करेगी गाड़ी आपको। बाकी इस तरीके का कुछ आपको यहाँ पे मिल जाता है, A B S E B D unit आपको मिल गई। तो अब यहाँ से इसको करते हैं बंद। तो दोस्तों आपने पूरा का पूरा अब तो रिव्यू देख लिया है। अब आ जाती है देखो मोटा मोटा इसकी प्राइसिंग की कि भाई खर्चा जो है जेब पे कितना आने वाला है। तो दोस्तों इसका जो एक शोरूम प्राइस है वो है सत्रह लाख अट्ठारह हज़ार रुपये का। तो आप देख सकते हो इस प्राइस रेंज में फ़ीचर्स जो हैं आपको इस गाड़ी में अच्छे खासे मिल जाते हैं और प्रीमियमनेस भी है, इंजन भी अच्छा है, imt ट्रांसमिशन भी आपको मिलता है। तो ओवरऑल ये गाड़ी काफ़ी ज़्यादा वर्थ हो जाती है। आप क्या कहते हो, अगर आपके पास होंगे इतने पैसे तो आप कौन सी गाड़ी लेना पसंद करोगे? तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, till then bye bye, take care, love you all, जय हिंद, जय भारत।